तीन बेटिया थी, जो जरम से ही दिव्यांग थी, उसकी बड़ी बेटी बिंदरा बोल नहीं सकती थी, तो मंजली बेटी सुन नहीं पाती थी, और छोटी बेटी दिश्टी देख नहीं पाती थी, लेकिन तीनों बेहनों के बीच इतना ब्यार था, कि उन्होंने एक दूसरे कमी को कभी भी उजागण नहीं होने दिया, तीनों मिलकर एक दूसरे की कमी को पूरा भी किया थी, लेकिन अब उनके माता पिता को उनकी शादी की चिंता सता दी थी, क्योंकि एक तो वो तीनों दिव्यांग, उपर से ऐसी लड़कियों को कोई भी अच्छा घर अपनी से हो जाती है, और भगवान की क्रिपा से तीनों एक ही घर में जाती है, जहां उनकी सास सर देवी उनका स्वागत करते हुए बोलती है, अरे मेरी अंधी गुंगी बहरी भवों, तुम लोगों के आगे कलश रखा है, उसे पैर से गिरा कर अपने कदम अंदर रखो, बिंद बिंदरा को देखकर कलश गिरा कर अंदर आ जाती है, और अंधी द्रिष्टी को कलश ना देखने की वजह से वो इधर उधर पैर मारने लगती है, और ये देखकर सरला की पड़ोसन मधू बोलती है, अरे ये तुमारे चोटी वह उतर लंगडी खेलने लगी, इसको बोलो पहले कलश गिरा के अंदर तो आ जाये हैं, अपनी बेहन का ऐसी मजाग बत्ता देख, बिंदरा और सुनैना उसका हाथ पकड़ कर उसके कलश को गिरवा कर उसे घर के अंतर लाती है, और ये देखकर बिंदरा का पती रमन अपनी पड़ोसन मधू से बोलता है, अंटी जी, किसी की कमी का ऐसे मजाग नहीं उड़ाना चाहिए, और वैसे भी इन तीनों में कोई कमी नहीं है, क्योंकि ये तीनों एक दूसरे की कमीों को पूरा बती है, फिर भी बेटा, ऐसी क्या मजबूरी थी तुम लोगों की, जो ऐसी आग मूँ से अपाहिश लड़कियों को मज़ नहीं आएंगी, क्यों अपना समय बर्बात करता है, चल बहू को अंदर लेकर चल, सरला अपने बेटे और बहू के साथ घर के अंदर आती है, लेकिन उनकी ये तीखी बाती सुनकर मधू मन में बोलती है, बहुत उड़ रही होना अपनी बहू की एकता पर, मैंने भी सासत इन बहनों में फूट ना डलवाई, तो मेरा नाम भी मधू नहीं, मधू अपने घर चली जाती है, तो वहीं सरला अपनी तीनों बहू से बेहत खुश होती है, क्योंकि तीनों भले ही दिव्यांग थी, लेकिन उन्होंने मिलकर घर की सारी जिम्मेदारियों को संभाल सरला को के जिन्दगी एश्की हो गई थी, तीनों बहने एक दूसरे के सहयोग से, अभी काम अराम से करने लगी थी, लेकिन कहते हैं ना, खुशियों को नजर बहुत जल्दी लग जाती है, वही नजर लगाने, एक दिन सरला की पडोसन मधू घर आती है, और सिब बोलती है और सरला बहन सब ठीक तो चल रहा है ना, मधू बहन भगवान की क्रिपा से सब ठीक है, भवो ने पुरा घर संभाल लिया, अरे मुझे तो किसी काम को हाथ ही नहीं लगाने देती, अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है सरला बहन, फिर भी एक बात पूछू, हाँ लाग चुपाओ, लेकिन जो देख सुन बोल नहीं सकती, वो क्या ही हर काम को सही से करेंगी, नहीं नहीं बहन, तीनों मिलकर सभी काम अच्छे से कर लेती है, लगता ही नहीं है कि उनमें कोई कमी है, फिर तो पक्का ये तीनों बहने तुमारे घर को हत्याने की प्लानिंग कर रही है, क्योंकि खुद सोचो, जिन्होंने इतने समय में सारे घर की जमेदारियां ले ली, वो तुमारे बेटों को भी अपनी तरफ करके तुम्हें घर से निकलवा देंगी, अरे पर ऐसा क्यों करेंगी मेरी बहुए, ये सब तो उन्हीं का है, अरे बेहन लालज, अब करना के दिलो दिमाग में घर कर जाती है, और वो अपनी बहुओं के बीच पूर डालने के लिए, उनको बुला कर उनसे बोलती है, बहुओं में देख रही हूं कि तुम तीनों में कोई काम कम करता है, कोई जादा, ऐसे ही एक इनसान के उपर सारी जिमेदारियां आ जाएं और कोई भी एक दूसरे की काम में मदद नहीं करेगा, देख लेजे माजी, कहीं बाद में आपने हमें दूसरे काम करने के लिए कहा ना, तो मेरे हम में यह घर छोड़ कर चली जाएंगी, नहीं नहीं, मैं क्यों कहूंगी, मैंने ही तो तुम लोगो कॉलक किया है, और कि वो तो एक हस्ते खेलते परिवार में फून डालने ही आई थी, जिसमें वो काम्याब हो गई थी, अब तीनों बहुए अपने अपने काम को बाट लेती है, गुंगी बिंदरा के पल्ले घर की सफाई आती है, और अंधी दृष्टी के पल्ले खाना बनाने की जिम्मेदा तो वही सुनेना के हाथ बरतन और कपड़े धोने की जिम्मेदारी आती है, अब तीनों बहुए अपने अपने कामों में लग जाती है, डृष्टी सुभा सुभा सबको आधा तर्चापक का खाना खिलाती है, लेकिन सरला उसको कुछ बोल नहीं सकती थी, एक शाम जब सरल का चाय पीने का मन था, तो वह डृष्टी को चाय बनाने को कहती है, कुछ देर में वो सब के लिए चाय लेकर आती है, जिसे पीते ही, सरला उसे थूपते हुए बोलती है, अब मैंने तो रसोई में टब्बे सजाए नहीं थे, कहा चीनी है, कहा नमक है, अंदाजे से उठा रही थी, गर्टे से नमक कटब बहात लग गया होगा, अरे तो अकल की अंदी पहले चक लिया रही है, हाँ मा जी, अब सध्यान रखोंगे, ले जा इस चाय को, सारे मुखा साथ बिगार दिया, द्रिष्टी तो अपनी कामों में असफल होने लगी थी, वही दूसरी तरफ बिंदरा पूरे घर की सफाई कर रही होती है, जिसके कारत वो पोचा लगा कर हटती है, तब ही सरला कीले फर्ष पर नंगे पैर आने की वर्षा से विसल जाती है, और जोर-जोर से चिलाते हुए बोलती है, हाई राम मर गई, आज तो इसने मेरे कमर ही तोड़ती, अरे बि बिंदरा सरला की बात का कोई जवाब नहीं देती, बस उसको उठा कर सोफे पर बिठा देती है, ये देखकर सरला बोलती है, हाई राम मैं भी किसको बोल रही हो बोलने को, ये कुंगी बोलेगी भी तो क्या, विचारी सरला अपनी हस्ती खेलती जिल्देगी को खुद ही ज जाती, कि सरला के दिन का अराम भी हराम हो गया था, वो जैसे ही सोने जाती, सुरेना की जोर-जोर से बतन और कपड़ी धोने की आवाज उसी सोने नहीं देती, जिसके कारण सरला का बुरा हाल था, ना तो उसको अच्छा खाने को मिलता, और ना ही अराम करने को मिलता, ये स मेरी ही नोकरानी जैसे हालत हो गई, अब क्या करो इनको कुछ बोला तो घर चोड़ कर चली जाएंगी, सरला अपने कमरे मी परिशान बैठी थी, तब ही वहां रमान आता है, जो अपनी मा को परिशान देकर बोलता है, क्या हुआ मा, ऐसे परिशान क्यों हो, वेटा मैंने क कैसे और की बातों में आकर अपना ही घर बर बात कर लिया, और भुव में फूट दलवा दी, अब समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं, पहले मुझे पूरी बात बताओ, किसके कहने पर आपने क्या किया, सरला रमन को सारी बात बताती है, कि उसने मधू के कहने पर अप ठस्ते खेलते परिवार में दरार डालती, ये सुनकर रमन अपनी मा से कुछ बोलता, उससे पहले ही बिंदरा सुनना और द्रिष्टी सरला की कमरे में आती है, और द्रिष्टी अपनी सास से बोलती है, मा जी, हम तीनों बहनों में तो कोई चाहकर भी पूट नहीं डाल सकता, तो फिर आप क्या करेंगी, देखिए, हमने आपकी बात का मान रखने के लिए ही अपने कामों को अलग-अलग बाट लिया था, लेकिन आपने खुद देखा ना, कि जहां हम तीनों बहने एक दूसरे की कमजोरी को पूल करकर सारा काम अच्छे से कर लेती है, वही अलग-अलग रहकर हम सारे कामों में गड़बड कर देती है, दृष्टी सही बोल रही है मा, और किसी के कहने से अपने घर को आग नहीं लगाया करते, लोग तो हमेशाद दूसरों की खुश्यों से चलकर उनके घर में फूट डालने की कोई लिए सही है, वो फैसला लें, सही कहते हैं कि दूसरों की बातों में आकर कभी भे अपनी घर में आग नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि दूसरों का कुछ नहीं जाता, हमारे ही घर का सुप चैन चला जाता है, इसलिए अपनी घर की खुशियों को बज़ने रखें, और दूसरों की कड़ई बातों से दूर रहें जिसका सपना था आईस बनकर देश सेवा करना एक दिन श्रकुंतला कोचिंग सेंटर जा रही होती है तब ही उची जात का एक गुट उसे बीच रास्ते में ही चारों तरफ से खेर लेता है रया चोटी जात की लड़की भी कलेक्टर की पढ़ाई करेगी कि पत्थर मारो या गोली कोचिंग सेंटर जाकर ही रहूंगी मैं हटो अगे से मुझे मेरी क्लास के लिए लेट हो रहा है देखो तो इस चोटी जात के लोगों को अब ये हमसे बराबरी करेंगे अरे ये ऐसे नहीं मौनेगी आस तो इसको जाने ही नहीं देंगे इसकी इतनी हिम्मत चोटी जात के लड़केगी अवे मजा चकाते हैं इसे चोड़ो मेरे बाल चोड़ो हाँ है हिम्मत और तुम्हारा ये जात बात का भेट भाव और नहीं जलने वाला अरे चोरी ये अडेला ये किताब में पढ़के तारा दिमाग खराव होगा केवल और कुछ नहीं मिलना तुम्हें ये तारी जात के लोग गाताई नहीं बनाई हमने ला तभी भीड में से इत युगक उठकर आता है और उसे संभालता है मैडम ठीक तुम है न आप बैटवी को बस वा आ अरे आप लोगों को शर्म नहीं आती क्या आप लड़की को पढ़ने से रोपते हुए जैस विकास्षि बिलॉंग तो लोगों को तपाते फिरेंगे अरे क इस बात का खौफ है तुम्हें क्यों डरते हो लोगों से आरे अंग्रेज कोन है तू बैब बेला गये तिरी कामका का ग्यान तो देमत ग्यान चंद अरे आश्चिक बन रहा है कि जाता साड़े दो मिट माजी के काट देंगे तिरी और ये कैसी मान चेकता है आप लोगों की कि एक लडगी को पढ़ने से रोक रहे हो अरे अपनी सभी मान मर्यादा भूल गए हो क्या अरे ये जी नीच जात्की है इनकी क्या मान मर्यादा अरे क्या उची-नीची जाती लगा रखी है इंसान ये थिराम की चीज नहीं है कि तुम्मे जाती के अधार पर इस तरह बेदबाब करना शोबा नहीं देता आप लोगों को और पता भी है ये कानूनी अपराद है ये सोर इनरबाद में पलतन नहीं समझाओं का आपका कानून अरे बाजर है पुलिस आगी अरे कल्टी मारो पुटाबट इस तरह पुलिस की गाड़ी को आता देख उचे जात का गुट 9-11 हो जाता है और शकुंतला उन लोगों के खिलाफ जाती गद भेदभाव की FIR दरज करवा देती है पलिस अपनी कारेवाही में लग जाती है वहीं दुश्यन शकुंतला की मरहम बट्टी करवाने के लिए उसे क्लिनिक में ले जाता है शकुंतला को दुश्यन का ये स्वभाव बेहत पसंद आता है दोनों अपने अपने रास्ति चली जाती है अरे बेटिया ये चोट कैसा लगी तुमका? जी कुछ नहीं मां बस ऐसे ही अरे सब पता है मां ये उँँची जाती वाली लोंडन का क्यों है? का? अरे बेटिया ये सब उन लोगन ने किया है कल से तु कहीं नहीं जाएगी समझी? अरे मेरी गुडिया आज से तोई कोचिंग सेंटर जाना बंद क्यों? इसमें मेरी क्या गलती है? क्यों ना जाओ मैं? मैं तो जाओंगी पढ़ने अरे हाँ, उन सब के खिलाफ तो मैंने कंप्लेंट भी दर्च करवा दी है अरे बिटिया का इन बेड़े लोगन से खामगा बंगो नहीं रही है? गलत उनोंने किया है, मैंने नहीं, मैंने ही डरने वाली उन में से किसी से भी फिता जी, हमें अपने हग के लिए लड़ना होगा, आगे बढ़ना होगा अरे इना मनिये, इसको मेरी बहन के घर छोड़ाओ कहीं उची नीच हो गई ना, तो सब धरा कधर रहते ही है शकुंतला के माता पिता, उसे उसके शहर में रह रही मौसी, शकुंतला के घर भेज़ देती है अब उसकी बागी के UPSC की तयारी शहर में ही पूरी होती है जहां के कोजिंग सेंटर में इत्फाक से उसकी मुलाकात दुश्यन से होती है अरे तुम यहाँ? हाँ, मैं यहाँ, तुम्हें दुबारा देख कर अच्छा लगा तुम यहाँ शहर में कब से रहने लगी? उस गाओ में पढ़ना जरा मुश्किल हो गया था हर कोई तुम जैसा नहीं होता न और तुम्हारी बाहदरी भी कुछ कम नहीं है बैसे अब तुम एक इंसिटुट में हैं तो मुलाकात तो होते ही रहेगी दुश्यन दोर शकुंतला बहुत अच्छी दोस्त बन जाती है और फिर आहस्ता आहस्ता ये दोस्ती तब्दिल हो जाती है महववद में पर दुश्यन के माता पिता को ये रिष्टा मन्जूर नहीं होता लेकिन समाज की पेडियों और पुरानी रीत को तोड़ते हुए दोनों एक दुसरे से कोट मैरिज कर लेती है शादी करने की पाद जैसे ही दुश्यन शकुंतला को लेकर अपने घर जाता है आरे विट्टा, अरे कोड है लड़की पिता जी ये आपकी बहु शकुंतला है हमने कोट मैरिज कर ली बादजा मेरी नजरा से दूर पुरे समाज में तुने मारित धुत्तो करा दी कदी मा, आप नहीं तो कहा था के सब लोग एक होते है तो अब ये भेदवाफ क्यों अरे, वो तो बात की बात थी पर ये क्या किया तुने नीच जाती की ब्यालाया प्रणाम सासुमा अरे, कब तक आप लोग जो बराबरी का हक होता है अरे, तू इस तलित लड़की को भ्यालाया जिसकी वज़े से हमारी चाती के कई लोग जेल गए थे मैं कह रही हूँ अभी इस रिष्टे को तोड़ दे अरे, गुट्टे-गुडिया का खेल समझा है क्या अपने शाधी व्याको आपकी उची जात वाले लोगों ने मेरे साथ क्या किया था वो याद नहीं आपको जो किया था, सही किया था आई पड़ी, मुस्तु बोल लड़ाएगी इतनी इम्मत, अभी बताती हूँ बस मा बस, बहुत हो गया अब और नहीं चल दकता है जाती वात प्रथा हमें इसे खात्म करना ही होगा आप अपनी बहु को अपना लीजिए वरना मैं घर छोड़ दूँगा आज गे बाद मेरे गर की तैलीज पे ख़दम मत रखी हो, चल इस तरह दुशंत के माता पिता उन दोनों को जलील कर घर से निकाल देती है वहीं रूडिवादी समाज भी उनका दाना पानी बंद कर उन्हें प्रिश्कृत कर देता है लोगों की तक्यान उसी बातों और तमाम मुसीबतों के बात भी अपनी शकुंतला और दुशंत की इंटरकास जोड़ी हार नहीं मानती इन विपरिट परिस्थितियों से लड़ते हुए वो दोनों अपनी जौब और पढ़ाई चारी रखते हैं और आयस ओफिसर बनकर एक मिसाल बन जाते हैं जिसके कारण समाज की छोटी सोच में परिवर्तन आता है अरे जात पात कचु नहीं होता बता दिया अपनी सकुंदला बिटिया ने कितना नाम रोसन किया उसने अपने लालकुमा गाउं कहां अरे वाह कितनी अच्छी सोच वाले लड़का है ये दुश्यन्त जात पात में कोई भेदभा भी नहीं करता इतनी अच्छी सोच की वज़ा से ही शायद आज ये आई एस बन गया है अगर मुझे भी सफल हो जैना तो ऐसी ही सोच रखनी पड़ेगी रुडी वाधी सोच वाला लालकुआ गाउं आखिरकर उदार वाधी मानसिक्ता अपना ही लेता है वही दुश्यन्त और शकुंतला के परिवार वाले भी जात पात को भूल दोनों को अपना लेती है इस तरह पूरा समाज समानता के साथ खुशी खुशी रहने लगता है तो दोस्तों क्या आपके आसपास भी जात पात को लेकर भीदबाव है कमेंट करके जरूर बताईए दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंदाई तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा